तो दिल्ली में इंडी गटबंदन की चौती बैठक बे नतीजा रही है। दिल्ली में इंडी गटबंदन की चौती बे नतीजा रही है। जबकि कॉंग्रस की कोशिश है कि वो 275 से 300 सीटू पर अपने कैंडिडेट उतारे। सीट शेरिंग के अलावा विपक्षी गटबंदन का सैयोज़क कौन होगा इसे लेकर भी चर्चा हुई। सूत्रू के मताबिक इसके लिए उद्धव ठाकरे ममता बेनर जी नितीश कुमार के नामू पर विचार किया जा सकता है। अलाकि इन दोनू मुद्दों पर बेठक में शामिल नेताओं ने साफ साफ कुछ भी नहीं कहा। लेकिन सूत्रू के मताबिक गटबंदन में शामिल कई पाटियां जल्द से जल्द सीटों का बटवारा कर लेने के पक्ष में है। तो तीन घंटे चली विपक्ष की बेठक किन-किन मुद्दों पर हुई, किन-किन मुद्दों पर चर्चा हुई इस बेठक में वो आपको बताते हैं। तो बेठक में सीट शेरिंग का मुद्दा चर्चा का केंद्र रहा। हाला कि सीट शेरिंग पर बात आगे नहीं बढ़ पाई मीटिंग में इंदी गटबंदन के कोडिनेटर के नाम पर चर्चा भी हुई वेकल्पिक एजेंडा और मुद्दे पर बात की गई यारी बैठक में रणनीती बनाई गई कि बीजेपी के सनातन और भगवा जैसे मुद्दो के जवाब में वो किन मुद्दो को लेकर जनता के बीच जाएगी चुनाव अभियान और मैनेजमेंट पर भी मन्थन हुआ सांसदों के निलंबन पर भी मंतन इस बैठक में किया गया तो विपक्ष की इस बैठक में सीट शेरिंग के मुद्दे पर काफी चर्चा हुई है बैठक में सीट शेरिंग से जुड़ी और जो जानकारी सामने आई है वो भी अब आपको बता देते हैं कि क्या-क्या और बैठक में जो है चर्चा की गई है सीट शेरिंग पर नितीश कुमार ममतब इनर्जी की डेडलाइन ये कह दिया गया कि इसी साल 31 दिसंबर तक आप सीट शेरिंग का फॉमिला दे दीजिए वो अपने राज़ी में सिर्फ दो सीटे चोड़ रही है कॉंग्रेस के लिए ममतब इनर्जी ने कहा कि शक्ति शाली दल की बात मानी जाए एक तरीके से कह रही है कि शत्रपों की बात मानी है क्योंकि आपको प्रदर्शन खराब रहा ये कॉंग्रेस से का गया बर्क्चम मंगाल में TMC कॉंग्रेस के लिए सिर्फ दो सीटे चोड़ने को तयार और उसका कारण कि आप देखिए कि कॉंग्रेस के हालत तीन राज़्यों के चुनाव में क्या हो गई है TMC ने मेगाले में भी एक सीट मांगी है इस बैठक में मम्ता ने कॉंग्रेस को देश बर में 300 सीट पर लड़ने का प्रस्ताव दिया है क्या आप 300 सीटों पर लड़िये कॉंग्रेस से एक आगया मंता बनर जी की ओर से सीट शेरिंग का ये फॉर्मिला और ये मंता का अल्तिमेट्रम दिया गया है इंदी गटबंदन की बैठक में सीट शेरिंग पर क्या कुछ का अविपक्ष के नेताओने वो भी आपको सुनवा रहते हैं सीट शेरिंग का भी हम मिलके पहले जिस जिस स्टेट में हमारे लोग हैं पहले वो लोग वहाँ पर एक दूसरे से समझोता करेंगे अगर कहीं दिक्कत है या कहीं अभी नहीं बन सकता उसके लिए फिर यहाँ पर हमारे जो इंडिया के टबंदन के नेता लोग है उसको वो डिसाइड देरीगा अच्छा राज अभी शिरू होगा कैंपेंड भी शिरू होगा सीट शेरिंग भी सब होगा सभी दल बहुत जल्दी टिकेट मांट करके मैदान में जाने के लिए तयार है अब बहुत जल्दी सीटें डिस्टिब्यूट होंगी